एंड जीसीएस स्कोर इसके अंदर मेनली थ्री पॉइंट होते हैं एंड इन थ्री पॉइंट को हम मूव से याद कर सकते हैं, M O V E and M O V E. इसमें से एम ओ का मतलब क्या है? मोटर रिस्पॉन्स, वी का मतलब क्या है? वर्बल रिस्पॉन्स एंड ई का मतलब क्या है? आई रिस्पॉन्स। और देखिए जो ये तीनों रिस्पॉन्स है ना, ये हम किसके अंदर देखते हैं? पेशेंट के अंदर, हेड इंजरी वाले पेशेंट के अंदर। मतलब कि पेशेंट का हम मोटर रिस्पॉन्स देखेंगे, पेशेंट का हम वर्बल रिस्पॉन्स देखेंगे, पेशेंट का हम आई रिस्पॉन्स देखेंगे। एंड जो तीनों रिस्पॉन्स होते हैं ना, इसमें से जो मोटर वाला होता है इसके अंदर सिक्स पॉइंट होते हैं, वर्बल के अंदर फाइव पॉइंट होंगे एंड I वाले के अंदर फोर पॉइंट होते हैं। मतलब कि आप इसे ऐसे याद कर सकते हो, मूव सिक्स फाइव फोर, मतलब कि आपको सिक्स से लेकर फोर की तरफ मूव होना है। मतलब कि मोटर के सिक्स पॉइंट, वर्बल के फाइव पॉइंट एंड I के फोर पॉइंट। एंड इसी के साथ मैं एक और चीज क्लियर कर दूं कि जो जीसीएस स्कोर होता है ना, इसका मिनिमम वैल्यू कितना होता है? थ्री, और मैक्सिमम वैल्यू कितना होता है? फिफ्टीन। देखिए मिनिमम में आप जीरो मत बोल देना, कभी भी किसी भी पेशेंट का जीसीएस स्कोर जीरो नहीं होता है, मिनिमम वैल्यू कितनी होती है? थ्री होती है। एंड मैक्सिमम कितना होता है? फिफ्टीन। और देखिए फिफ्टीन को तो आप कैलकुलेट भी कर सकते हो, मैंने बोला ना मोटर का कितना है सिक्स, वर्बल का कितना है फाइव एंड I का कितना है फोर। तो ओवरऑल सिक्स प्लस फाइव प्लस फोर कितना हो गया? फिफ्टीन।